दो साल तक कोई प्रोडक्ट यूज करने के बाद उसका review पता नहीं किसी दूसरे ने किया है या नहीं, मैं तो पहली बार कर रहा हूं। तो जी हाँ, सच में अगर आप ये mi basic earphone लेना चाहते हैं जिसका प्राइस सिर्फ थ्री नाइनटी नाइन रुपीज है, तो मैं ये जनवरी दो हज़ार अठारह में खरीदा था और आज जनवरी दो हज़ार बीस हो रहा है, तो मैं लास्ट दो साल से इसको यूज कर रहा हूँ। तो मेरा जो एक्सपीरियंस है वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, क्या सच में इसको आपको लेना चाहिए या फिर आप दूसरा कोई earphone ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है विधान, आप देख रहे हैं B Inside, let's start. तो चलिए वन बाय वन बात करते हैं इस mi basic earphone के बारे में, क्या कुछ आपको इसमें अच्छा चीज मिलता है और क्या कुछ इसमें खराब है। तो अगर पहला बात करूं तो पहला चीज जो आता है वो है इसका लेंथ। ये एक सौ पच्चीस meter का देखने को मिलता है जो कि काफी बड़ा है। अगर आप कोई छोटा लेंथ का earphone यूज करते हैं तो उसमें पता है आपको काफी दिक्कत होता है, जब आप पॉकेट में रख के फोन यूज करते हैं तो वो बार बार निकल जाता है। अगर आपको कहीं मतलब ज्यादा एक्सरसाइज वगैरह करते हैं या फिर कहीं घूमते हैं तो फिर ये जो जगह है ये एल्यूमिनियम से बना हुआ है, इसलिए एल्यूमिनियम हल्का होता है कंपेयर टू मेटल, इसलिए इसका जो वेट है वो बहुत ही कम है। आप आप कंटिन्यू इस earphone से बात कर सकते हैं या फिर गाना सुन सकते हैं, जो भी चीज आप करना चाहे कर सकते हैं। ये इतना ही ज्यादा लाइट वेट है कि आपको नहीं लगेगा कि आपके कान में कुछ रखा हुआ है। earphone के डिजाइन के बारे में बात करूं तो डिजाइन जो है वो काफी अच्छा है, आप देख सकते हैं। इसका जो कलर भी है, कलर भी काफी अच्छा है और काफी अट्रैक्टिव सा कलर है। इसमें आपको तीन कलर देखने को मिलता है, रेड, ब्लैक और ब्लू। मैंने जब खरीदा था तो उस वक्त ब्लू कलर नहीं था, ब्लू कलर बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आप कान में रख के इस तरह से यूज करते हैं तो कितना अच्छा लगता है देखने में, क्योंकि ये जो जगह है ये सिर्फ आपका कलर है, बाकी जगह जो है वो ब्लैक है। इस रेड कलर से और भी एक चीज याद आया, नीचे जाइए और सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों, सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है हम लोगों के लाइफ में। और लाइक करना मत भूलिएगा, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, सब कर दीजिए। तो डिजाइन में आप देख सकते हैं यहाँ पे हल्का सा टिल्ट है, जिसके मदद से आप जब कान में इसको आप प्लग इन करते हैं तो बहुत ही अच्छा एक कंफर्टेबिलिटी आपको मिलता है और आपके कान में ये अच्छे से फिक्स हो जाता है, ये गिरता नहीं है आपके कान से। आप चाहे जॉगिंग कर लीजिए या फिर आप बात करते हैं या फिर सोए हैं, किसी भी तरह से आप इसको यूज कीजिए, आपके कान से ये गिरेगा नहीं। और इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं एक बटन आपको मिल जाता है जिसके माध्यम से आप जो है वो आप कॉल को एंड कर सकते हैं या फिर आप म्यूजिक को प्ले पॉज इस तरह का कर सकते हैं। तो ये चीज भी आपको दिया गया है इस earphone के अंदर। और इसी में आपको माइक्रोफोन भी मिल जाता है जिसके मदद से आप जो है बात करते हैं। अगर इसके माइक्रोफोन की क्वालिटी के बारे में बात करूं तो माइक्रोफोन का जो क्वालिटी है वो बहुत ही कमाल का है। आप धीरे से भी बात करेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। यहाँ पे जो इसका जो जैक है three point five M M वाला, ये कॉपर प्लेटेड है। अगर इसके साउंड क्वालिटी के बारे में बात करूं तो साउंड क्वालिटी जो मिलता है ओवरऑल वो बहुत ही आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको एक सराउंडिंग साउंड मिलता है और जो ट्रेबल है वो ट्रेबल बहुत ही अच्छा है। इसमें जो बेस आपको मिलता है वो बेस बहुत ही हाई लेवल का नहीं है, लेकिन आपको एक मीडियम सा बेस देखने को मिलता है जो हमारे डे टू डे लाइफ में यूज करने के लिए वो बहुत ही अच्छा है। एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप एक mi का मोबाइल यूज करें तो आप सेटिंग्स में जाके headphone लिख के सर्च कीजिएगा, वहां पे आपको mi enhancer on करने का एक ऑप्शन मिल जाएगा। mi in air बोल के एक ऑप्शन आएगा, उसमें अगर आप चेंज कर लेते हैं या फिर mi कंफर्ट, इस तरह का आप चेंज करके यूज करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा साउंड क्वालिटी देखने को मिल जाएगा। और अगर आप mi का मोबाइल यूज नहीं कर रहे हैं तो आपके जो फोन का सेटिंग्स होता है उसमें इक्वलाइजर को थोड़ा सा अप डाउन करके चेंज कर लीजिएगा। ओवरऑल इसका साउंड क्वालिटी के बारे में बात करूँ तो बहुत ही अच्छा है। अगर आप सिर्फ बेस सुनना बहुत ज्यादा पसंद करते हैं तो आप इस earphone को मत लीजिएगा, लेकिन अगर आप मीडियम साउंड के लिए लेना चाहते हैं तो आप इस earphone को डेफिनेटली बाय कर सकते हैं। earphone का बहुत सारा वीडियो हमने बनाया है जो कि मैं ऊपर आई बटन में आपको यहाँ पे लिंक दे दूंगा, आप वहां पे जाके एक बार आप देख लीजिएगा। और इस earphone का अगर आप बाय करना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पे जाके इसको बाय कर सकते हैं। इस earphone का जो ये ईयरबड्स है ये सिलिकॉन का बना हुआ है, इसके कारण और भी ज्यादा आपके कान में अच्छे से सेट हो जाता है, कान से गिरता नहीं। उसके अंदर आपको और भी दो जोड़ा एक्स्ट्रा ईयरबड्स देखने को मिलता है जो कि आप आपके कान के हिसाब से सेट करके यूज कर सकते हैं। और इसका जो वायर है ये रबर फिनिश का दिया गया है, बहुत ज्यादा मोटा भी नहीं है, बहुत ज्यादा पतला भी नहीं है और ऐसा नहीं कि आपका टूट जाएगा, तो आप इसको मतलब बहुत दिन तक यूज कर सकते हैं। मैं दो साल से यूज कर रहा हूँ और क्या बताऊं इसके ड्यूरेबिलिटी के बारे में। गाइस अगर फाइनली बात करूं कि mi ये जो basic earphone है ये आपको लेना चाहिए नहीं, जिसका प्राइस जो है वो only three ninety nine rupees है, तो डेफिनेटली इसको आपको लेना चाहिए। मेरी तरफ से बिग थम्स अप है। अगर सिक्स हंड्रेड रुपीज के अंदर आप एक कंफर्टेबल और एवरेज सा earphone चाहते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट चॉइस होगा। मैं इसको दो साल से यूज कर रहा हूं और मेरे पास दूसरा भी earphone है, लेकिन मैं उसको यूज नहीं करता हूं क्योंकि ये मुझे बहुत ज्यादा कंफर्टेबल लगता है। जब आप दिन भर में बहुत ज्यादा टाइम आप earphone में गाना सुनते हैं या फिर आप बात करते हैं किसी से, तो आपको earphone का जो क्वालिटी है वो बहुत अच्छा होना चाहिए और बहुत ज्यादा कंफर्टेबल होना चाहिए। अगर कंफर्टेबल नहीं होगा तो बहुत ज्यादा दिक्कत होता है, खुद को इरिटेटेड फील होता है। जब इस earphone को मैं यूज करता हूं तो कभी भी मुझे इरिटेशन फील नहीं होता है और बहुत ज्यादा कंफर्टेबिलिटी आता है, इसके कारण मैं इसको बहुत ज्यादा यूज करता हूं। अगर आप बढ़िया सा एक earphone के बारे में ढूंढ रहे हैं तो ये आपके लिए बेस्ट चॉइस होगा इस प्राइस रेंज के अंदर, जो कि आपको सिर्फ थ्री नाइनटी नाइन में देखने को मिलता है, तो आप डेफिनेटली इसको बाय कर सकते हैं। तो गाइस आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। कोई भी आपका सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपकी कमेंट का रिप्लाई डेफिनेटली करूंगा। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल में सेट कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। My name is Bidhan and I thank you so much for watching this video.